हे गाइस, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को।
सो गाइस, कोविड 19 की वजह से तकरीबन तकरीबन सभी लोगों को आर्थिक दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बहुत ऐसे मेरे भाई है जिनके कारोबार बंद हो चुके हैं, बहुत ऐसे मेरे भाई है जिनके घर में मेडिकल इमरजेंसी आ गई है, किसी को कॉलेज फीस देनी है, किसी को स्कूल फीस देनी है। लेना चाहते हैं वो loan, समझ नहीं आ रहा कहां पर loan अप्लाई करें, क्योंकि जहां पर भी वो loan के लिए अप्लाई कर रही है loan उनका वहां पर रिजेक्ट हो रहा है। उसका कारण है कोविड-19, क्योंकि कोविड-19 में तकरीबन तकरीबन सभी फाइनेंस कंपनी और जो छोटे मोटे बैंक है उन्होंने loan देना बंद कर रखा था। केवल एनबीएफसी कंपनियां, एनबीएफसी बैंक ही loan दे रहे थे। लेकिन अभी क्या हुआ है, तकरीबन तकरीबन सभी फाइनेंस कंपनी और सभी बैंकों ने loan देना स्टार्ट कर दिया। या आपने देखा भी होगा, आपके पास बार बार ऑफर भी आ रहे होंगे। तो गाइस, आपका भाई आपके लिए यहाँ पर एक बड़ा जबरदस्त वाला बैंक लेकर आया और बैंक का नाम है कोटक महिंद्रा बैंक, जहां पर आप ले सकते हैं पचास हजार रुपए से लेकर बीस लाख रुपए तक का loan पांच साल तक के लिए। जी हाँ गाइस, यहाँ पर loan आपको मिल सकता है पचास हजार रुपए से लेकर बीस लाख रुपए तक का। ये loan आप ले सकते हैं एक साल से लेकर पांच साल तक के लिए। सबसे कम इंटरेस्ट पर आपको यहाँ पर ये loan मिलेगा और बहुत ही कम डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पर loan मिलेगा। इंस्टेंटली आपकी एलिजिबिलिटी पता चल जाएगी, केवल पांच मिनट के अंदर आपका loan अप्रूव हो जाएगा। एक बार अप्रूव मिलने के बाद आपका loan आपके बैंक अकाउंट के अंदर चौबीस घंटे के अंदर आपको मिल जाएगा। तो गाइस, अगर आप लेना चाहते हैं loan, समझ नहीं आ रहा कहां पर loan अप्लाई करें, तो आप अप्लाई कर सकते हैं कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर। कैसे अप्लाई करना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या, डॉक्यूमेंट्स क्या देने, सब कुछ इस वीडियो के अंदर आपको बता दूंगा। वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना, हो सके तो इस वीडियो को मेरे भाई लाइक कर देना। या लाइक करना कोई बड़ी बात नहीं है, आपका कुछ भी टाइम वेस्ट नहीं होता। लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपका भाई आपसे यहाँ पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता है। आपके भाई ने एक नया चैनल बनाया है जिसका नाम है loan बाबा। अगर आप लेना चाहते हैं अर्जेंट loan, Emergency loan, आपको चाहिए क्रेडिट कार्ड, या फिर आप लेना चाहते हैं होम loan, बिजनेस loan, हर तरह के loan की वीडियो आपको उस चैनल पर मिलने वाली है। आपके लिए बड़ा हेल्पफुल होने वाला है वो चैनल आने वाले टाइम में। तो भाई आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, उस चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चैनल का नाम है loan बाबा, जल्दी ही जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप लेना चाहते हैं अर्जेंट loan. तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर कोटक महिंद्रा बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर रखी है। मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने पेज कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। मैंने यहाँ पर personal loan का पेज ओपन कर रखा है। अगर आप personal loan नहीं लेना चाहते हैं, इसके लिए आपको यहाँ पर और भी loan मिल जाएंगे। आपने ऊपर एक्सप्लोर प्रोडक्ट पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको loan में जाना है। loan में जाने के बाद गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप यहाँ पर होम loan ले सकते हैं, कार loan ले सकते हैं, personal loan ले सकते हैं। अगर आप कोई प्रोडक्ट बाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कोटक पेडे loan भी ले सकते हैं। गोल्ड loan मिल जाएगा, loan against securities, loan against property और कंज्यूमर फाइनेंस भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपको नहीं चाहिए personal loan, इसके अलावा आप यहाँ पर कोई और loan भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लेना चाहते हैं personal loan तो सिंपली personal loan पर क्लिक करना है। पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइज, अगर आपकी फैमिली में कोई शादी है तो उसके लिए आप यहाँ पर loan के अप्लाई कर सकते हैं। ड्रीम वेकेशन के लिए आप loan ले सकते हैं, मेडिकल एक्सपेंसेस के लिए आप यहाँ पर loan ले सकते हैं, होम रेनोवेशन के लिए आप यहाँ पर loan ले सकते हैं।
अगर मैं बात करूं यहाँ पर loan की, कितना loan आपको यहाँ पर मिलेगा, तो गाइस यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि भाई आपको हम यहाँ पर पचास हजार रुपए से लेकर बीस लाख रुपए तक का loan दे सकते हैं। ये loan आपको मिल सकता है एक साल से लेकर पांच साल तक के लिए, जैसे कि मैं आपको बोल रहा था। आपको यहाँ पर अट्रैक्टिव इंटरेस्ट रेट मिलने वाले हैं, यानी दस पॉइंट पिछहत्तर परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट पर आपको यहाँ पर loan मिल जाएगा। अगर आपको एक बार अप्रूव मिल जाता है, केवल तीन सेकंड के अंदर आपकी loan अमाउंट आपके बैंक के अंदर ये दे देंगे, यानी कुछ ही क्लिक में आपका loan आपके बैंक के अंदर आपको मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं personal loan गाइड यहाँ पर उन्होंने बता रखी है और किस तरीके से आपने loan के लिए अप्लाई करना है उन्होंने यहाँ पर बता रखा है, मैं आपको लास्ट में बता दूंगा। गाइस अगर आप loan लेना चाहते हो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी होगी। ठीक है, और एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए आपको एलिजिबिलिटी पर क्लिक करना होगा और जैसे आप एलिजिबिलिटी पर क्लिक करेंगे पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो गाइस यहाँ पर ये बोले कि भाई personal loan एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बोले कि आपकी सैलरी कम से कम बीस हजार रुपये महीना होनी चाहिए और हम केवल सैलरीड इंडिविजुअल को ही loan देने वाले हैं। आप इंडियन रेजिडेंट्स होने चाहिए और आपकी जो उम्र है कम से कम इक्कीस से अट्ठावन साल के बीच होनी चाहिए, यानी मिनिमम इक्कीस साल और मैक्सिमम अट्ठावन साल होनी चाहिए। ठीक है, आप जिस जगह पर रहते हैं, जिस सिटी में आप रहते हैं, एक साल से रह रहे होने चाहिए और आपको मिनिमम वर्क एक्सपीरियंस कम से कम एक साल का होना चाहिए। और रही बात डॉक्यूमेंट्स की, अगर आप लेना चाहते हैं कोटक महिंद्रा बैंक से loan तो आपको यहाँ पर क्या डॉक्यूमेंट्स देने हैं जानने के लिए आपको रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करना होगा और जैसे आप रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करेंगे पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर उन्होंने बता रखे हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर देने हैं। तो गाइस यहाँ पर ये बोले कि भाई हम केवल सैलरीड को loan देते हैं और अगर आप एक सैलरीड हैं तो आपको यहाँ पर क्या डॉक्यूमेंट्स देने हैं वो भी आप यहाँ पर थोड़ा समझ लीजिए। प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आपको यहाँ पर passport, PAN card, Aadhaar card, voter ID card और ड्राइविंग लाइसेंस, इनमें से आप यहाँ पर कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं। प्रूफ ऑफ रेजिडेंस में आपको यहाँ पर utility bill, passport, leave licence agreement, इनमें से आप कोई भी एक दे सकते हैं। बैंक स्टेटमेंट आपको यहाँ पर देनी होगी पिछले तीन महीने की, जिसमें आपको इनकम डिटेल दिखाई दे रही हो। सैलरी स्लिप आपको देनी होगी तीन महीने की, दो से तीन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको यहाँ पर देने पड़ सकते हैं। इंटरेस्ट रेट आपका लग सकता है दस पॉइंट पिछहत्तर परसेंट से लेकर चौबीस परसेंट पर एनम तक का। ठीक है, बहुत ऐसे मेरे भाई जो मेरे पास बार बार कमेंट्स करते हैं, जो मुझे बोलते हैं कि भाई हमें ये बताइए हम पांच लाख का loan ले रहे हैं, हमारी ईएमआई कितनी हो जाएगी, हमारी सैलरी बीस हज़ार महीना है, कोई बोलता है हमारी पचास हज़ार महीना है। तो भाई मैं आपको यहाँ बोलता हूँ, आपने यहाँ पर loan अप्लाई करने से पहले अपनी ईएमआई कैलकुलेट जरूर कर लेनी है, ताकि आपको समझ आ जाए कि आपकी सैलरी के हिसाब से क्या आप उस ईएमआई को पे कर सकते हैं जितना loan आप लेना चाहते हैं। तो आपने क्या करना है, ईएमआई कैलकुलेटर पर क्लिक करना है, उसके बाद पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। ठीक है गाइज, ये बड़ा हेल्पफुल पेज होता है कैलकुलेटर ईएमआई। इससे आपको समझ आ जाता है कि जितना भी loan आप लेना चाहते हैं उसकी ईएमआई कितनी होगी, क्या आप अपनी सैलरी के हिसाब से उस ईएमआई को पे कर सकते हैं, नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल इन्होंने यहाँ पर बता रखा है कि भाई अगर आप लेते हैं पांच लाख का loan दस पॉइंट पिछहत्तर परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट पर तीन साल के लिए, तो आपकी ईएमआई हो जाएगी सोलह हजार तीन सौ दस रुपए। ठीक है, तीन साल के लिए loan है, दस पॉइंट पिछहत्तर परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट आपका यहाँ पर लग रहा है। प्रिंसिपल अमाउंट होगी पांच लाख, इंटरेस्ट पेबल आपको करना होगा सतासी हजार एक सौ अड़सठ रुपए, टोटल रिपेमेंट आपको यहाँ पर करना होगा पांच लाख सतासी हजार एक सौ अड़सठ रुपए। ठीक है, तो गाइज loan लेने के लिए आपको ईएमआई कैलकुलेटर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है? तो यह है इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स बता दिया। फ़ीस एंड चार्जेस की अगर मैं बात करूँ तो आपने फ़ीस एंड चार्जेस पर क्लिक करना है। जैसे फ़ीस एंड चार्जेस पर आप क्लिक करेंगे, पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। देखिए गाइस, आपका जो इंटरेस्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा दस पॉइंट पचहत्तर परसेंट से लेकर। loan प्रोसेसिंग चार्जेस आपके लगेंगे ढाई परसेंट जितना भी loan आप लेते हैं, प्लस उस पर जीएसटी भी आपकी लगने वाली है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर और भी बतेरे यार चार्जेस है, अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा। अगर मैं सब कुछ बताऊँगा तो वीडियो काफी लंबा बन जाएगी, ठीक है। तो चलिए गाइस, अब बात करते हैं यहाँ पर आपने loan किस तरीके से अप्लाई करना है। loan अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर देख सकते हैं नीचे साइड में I need some help ask Kaya पर क्लिक करना होगा और उसके बाद आपने loan के लिए अप्लाई करना होगा। कैसे अप्लाई करना होगा आगे देख लेंगे अभी। वैसे उन्होंने यहाँ पर बता भी रखी है कुछ डिटेल। यहाँ पर उन्होंने बता रखा है कि भाई केवल तीन स्टेप में आप यहाँ पर loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी बेसिक डिटेल देनी होगी, जिसके अंदर आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी होगी, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो determine your eligibility to get personal loan from Kotak Mahindra bank, यानी जैसे आप यहाँ पर अपनी बेसिक डिटेल देते हैं, ठीक है, उसके बाद इंस्टेंटली आपको यहाँ पर एक ऑफर मिलेगा अगर आपकी एलिजिबिलिटी, उसके बाद आपको यहाँ पर इंस्टेंटली ऑफर मिलेगा आपकी एलिजिबिलिटी के हिसाब से। अगर आपको यहाँ पर ऑफर मिलता है उसके बाद आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वगैरह देने होंगे, रेजिडेंस प्रूफ देना होगा, इनकम प्रूफ आपको यहाँ पर देना होगा, एम्प्लॉयमेंट प्रूफ आपको यहाँ पर देना होगा। उसके बाद आपकी loan एप्लीकेशन यहाँ पर सबमिट हो जाएगी, ठीक है। loan एप्लीकेशन सबमिट होने के बाद आपकी loan एप्लीकेशन रिव्यू होगी, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे। उसके बाद अगर आपको अप्रूव मिलता है उसके बाद loan आपको यहाँ पर मिल जाएगा आपके बैंक अकाउंट के अंदर। loan अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, या तो आपने आस्क काया पर क्लिक करना होगा या फिर आप अपने नियरेस्ट कोटक महिंद्रा बैंक की ब्रांच जाकर भी loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। या फिर आप इनके पास कॉल करके भी डायरेक्टली loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर इनके पास मेल करके भी आप loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नहीं तो आपने क्या करना है, आस्क काया पर क्लिक करना होगा। गाइस जैसे आप आस्क काया पर क्लिक करेंगे उसके बाद पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे loan टाइप करना है, उसको सेंड करना है। उसके बाद आगे के स्टेप आपको कंप्लीट करने हैं, मोबाइल नंबर वगैरह देना है, ओटीपी आपके पास आएगी, ओटीपी डालनी है, वेरिफिकेशन करनी है आपके मोबाइल नंबर की, और आप यहाँ पर loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस अगर आप लेना चाहते हैं कोटक महिंद्रा बैंक से loan तो अप्लाई कर सकते हैं। आप घर बैठे आस्क काया पर क्लिक करने के बाद आप loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनके इनके पास डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके भी loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर इनकी नजदीकी ब्रांच जाकर भी loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गाइस अगर आप लेना चाहते हो तो गाइस अगर तो गाइस अगर आप लेना चाहते हैं loan तो अप्लाई कर सकते हैं कोटक महिंद्रा बैंक से। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कर देगा, पहली बार वीडियो देखिए चैनल सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं अगले एक नए वीडियो से। आगे इतना ये वीडियो के लिए बहुत धन्यवाद। Thank you so much.